बॉलिवूट की एक नामी सिंगर ने खुलासा किया कि किस तरह से कॉलेज डेज में उसके साथ सेक्ष्वल हैरस्मिन्ट होता था कॉलेज में सीनियर्ज जोर-जोर से उसका साइज बताते थे यह वो सिंगर है जो अकसर सोशल मीडिया पर अपनी बोल्ट राय रखती है इन फैक्ट बॉलिवूट इंडेस्ट्री के उन चन लोगों में से एक है जिन्होंने सलमान को भी कई बार खरीखोटी सुनाई है यह सिंगर है सोना महापात्रा सोना महापात्रा ने सोशल मीडिया पर एक ऐसा शौकिंग खुलासा किया है उनके कॉलेज डेस का कि बीटेक डेस के दौरान जब वो माइक्रो प्रोसेसर लैब में जाया करती थी वहाँ पर उनकी युनिफॉर्म एक ग्रीन कलर का लूस कुरता थी और एक दौपटा थी जिस वक्त वो गुजरती थी तब सीनियर्स जोर जोर से सीटिया बजाते थे और लाउडली नमबर्स बोलते थे उनकी ब्रा साइस का इनफेक्ट उनमें से एक सीनियर तो ऐसा भी था जो उनके पास आया और पास आकर कहा कि वो अपने दौपटे को ठीक से लगाए ऐसे जिससे उनकी पूरी ब्रेस्ट जो है वो कवर हो जाए सोना मापात्र की इस खुलासे के बाद कई तरह के रियाक्शन आये हैं कुछ लोगों ने जहाँ सोशल Ona पर अपने कॉलेज डेस's के एक्सपिरियंस शेयर किये हैं मही कुछ लोगों ने यह भी कहा कि यह बात तुम यहां आकर क्यों बता रही हो तभी तुम्ने कम्प्लेंट क्यों नहीं की सोना महापात्र ने इसके बाद ये भी clear किया कि उन्होंने अपने college days की जो बात बताई है उसमें उन्होंने अपने कपडों की detail में description इसलिए दी है क्योंकि जहाँ एक तरफ ये इलजाम लगता है लड़कियों पर कि लड़कियों के छोटे कपड़े पहनने के कारण उनके से लोगों ने क्या देखा उनकी breast size क्लियर डी सोना महापात्र ने ये बताने की कोशिश की है कि problem कपडों में नहीं है बलकि problem नजर्ये में है ये narrative काफी time से शुरू किया गया है लोगों क्या mindset change करने की काफी कोशिश की जा रही है लेकिन उसके बावजूद कई narrow minded people के इस त industry की one of the bold personalities में से एक है social media पर हमेशा bold रही उन्होंने अपनी राय रखी है फिर भले ही उन्हें ट्रोल ही क्यों न किया गया हो मीटू के time पर सोना महापात्रा ने अनुम मलिक और केलाश खेर पर sexual harassment के आरोप लगाए थे क्या आप सहमत है सोना महापात्रा की इस बात से ये sexual harassment अब नहीं कब से होता आ रहा है हाँ अब बदलाव यह है कि लड़किया अब बोलने लगी है पुराने जमाने में जब कपड़े इतने revealing नहीं पहने जाते थे तब भी ये सब होता था तो क्यों ये सारा blame कपड़ों पर लगाया जा रहा है कोई तो समझे कि नजरिया भी गलत हो सकता है क्या है आपकी राय कॉमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करें